Welcome to our YouTube channel, आज हम करेंगे class 12 का chapter 1st relation and function part 5th exercise 1.2 के solution Let's see, question number second, show that the relation are in the set real number defined as a relation this We have to prove that it is neither reflexive nor symmetric and nor transitive So, you can show that the relation defined as a set of real number So, you show that it is not a reflexive or symmetric or transitive Neither, you show that it is not a reflexive nor symmetric or transitive So, first of all, we have to prove that reflexive relation Reflexive relation, condition, what do you think? For every, x belongs to, set, set क्या है आपका इदर? Real number है, set of real number आपको क्या दिखाना होता था? कि जो यह ordered pair है, वो क्या करें? उस relation से belong कर जाए तो क्या करेंगे? मैं कोई एक element pick कर लेती हूं हमें क्या दिखाना है? कि यह reflexive नहीं है तो कोई मैं ऐसा ordered pair choose कर लेती हूं या ऐसा element ले लेती हूं set of real number से जो कि इस condition को dissatisfy कर जाए तो मैं ले रही हूं 1 by 2 मैंने क्या लिया x को 1 by 2 और यह किस से belong कर रहा है? set of real number से belong कर रहा है set of real number से belong कर रहा है तो अब हमें इसको चेक करना है क्या यह belong कर रहा है? इसका belong करने का मतलब है क्या यह इस condition को satisfy कर रहा है लेकिन अगर हम reflexive की बात कर रही है तो हमारे audit pair में दोनों number होंगे वो same होंगे अगर यह a है तो इसकी image भी a होनी चाहिए तो हमने क्या लिया है? x x तो आपको क्या मिलेगा? x x क्या है आपका इधर? 1 by 2 और 1 by 2 तो अब यह देखते हैं क्या क्या इस condition को satisfy कर रहा है 1 by 2 less than equal to 1 by 2 का square तो 1 by 2 less than equal to 1 by 2 का square क्या होता है? 1 by 4 अब half क्या होता है आपका 0.5 और 1 fourth क्या होता है? 0.25 क्या हमारा जो 1 fourth part है क्या greater होगा half part से no that means यह condition satisfy नहीं है that means जो हमने यह order pair लिया है 1 by 2 और 1 by 2 वो क्या नहीं कर रहा? इस relation से belong नहीं कर रहा that means यह condition क्या हो गई? dissatisfy that means अगर हमें यह दिखाना है कि reflexive relation नहीं है तो आपको क्या लेना पड़ेगा? कोई एक ऐसा example चूज करना पड़ेगा जिससे यह क्या हो जाए? contradict हो जाए इससे हम false दिखा दे कि जो हमने order pair लिया है वो इस relation से belong नहीं कर रहा तो हमने show कर दिया है कि यह क्या है एक number एक क्या उठाया हमने element उठाया किस से order यह क्या है आपका set set से उठाया number 1 by 2 आपको पता है 1 by 2 real number होता है तो आपको यह दिखाना था x और x बिलोंग कर रहा बट यह क्या नहीं कर रहा? बिलोंग नहीं कर रहा क्योंकि यह condition true नहीं थी that means यह हमारा क्या नहीं है reflexive relation now हम बात करते symmetric relation symmetric relation के लिए हमें a coded pair लेकर चलना होता है x y जो relation से बिलोंग कर जाए बट हमें इसका जो opposite है इसका reverse दिखाना होता है वो belong वो भी क्या कर जाए बिलोंग कर जाए इस relation से बट हमें इसको symmetric prove नहीं करना that means मुझे कोई ऐसा example लेना पड़ेगा कि वो इस condition को satisfy ना करे बट हमें एक ऐसा order pair यहां से चूज करना है जो इस condition को satisfy कर जाए तो मैंने let किया 1 और 3 कहां से बिलोंग कर रहे है real number से अगर मैं a को 1 x है ना हमारा पहला x को अगर 1 लूँ और y को अगर 3 लूँ इदर रख x 1 और y क्या है 3 यह किससे बिलोंग कर रहे है relation से ठीक है हमें क्या लेकर चलना है जो x y है वो किससे बिलोंग कर रहे है r से relation से x y क्या है 1 और 3 अगर relation से बिलोंग कर रहे है तो यह ordered pair इस condition को क्या कर जाएगा satisfy तो क्या लिखोगे आप 1 less than equal to 3 का square आपको पता है 1 क्या होगा small होगा किससे 9 से तो यह ordered pair आप choose करके चले क्यों क्योंकि इस condition को क्या कर रहा है satisfy बट अब हमें इसकी reverse condition नहीं यह reverse condition क्या है x तो y हो जाएगा y x तो हम क्या लेकर चले y क्या है आपका 3 और x क्या है 1 अब हमें अगर यह दिखाना है कि इस relation से बिलोंग कर रहा ordered pair तो हमें इस condition को satisfy कराना let's see कि यह कर रहा है नहीं तो x a क्या है आपका 3 है और b क्या है अब आपका 1 1 का square क्या होता है 1 is 1 greater than 3 no that means यह क्या हो गया यह ordered pair इस condition को satisfy नहीं किया that means यह इस relation के अंदर नहीं है तो हम लेकर चले थे यह ordered pair r से बट जो ordered pair है y x वो किसमें नहीं है इस relation के अंदर नहीं है that means हमारा यह क्या नहीं होगा symmetric relation नहीं होगा now अब हम बात करते है transitive relation की transitive relation के लिए आपको यह दो order pair relation से लेकर चलने पड़ते हैं और आपको x z दिखाना होता है कि वो relation से belong कर रहा है तो इसको दिखाने के लिए सब मैं लेकिन आपको यह दिखाना है यह transitive नहीं है तो मैं ऐसा example चूज कर लेती हूँ कि मेरी यह दो condition तो satisfy हो बट यह वाली condition satisfy ना हो तो यह क्या नहीं होगा transitive relation तो x को लिया मैंने 1 by 3 y को लिया मैंने minus 3 और z को क्या लिया मैंने 1 by 2 लिया ठीक है तो क्या कह रहा है जो x y है वो किस से बिलोंग कर रहा है relation से अगर relation से बिलोंग कर रहा है तो वो इस condition को क्या कर जाएगा satisfy that means 1 by 3 and minus 3 ठीक है क्या लिखोगे 1 by 3 less than equal to minus 3 का square minus 3 का square आपको पता है किसी भी negative number का square क्या होता है positive तो क्या मिल जाएगा आपको 1 by 3 less than equal to 9 9 is greater than equal to 1 by 3 that means जो हमने order pair लिया है x y ये वाला ये इस relation से बिलोंग कर अब ये देखते है क्या ये relation से बिलोंग करेगा जो हमने select किया y क्या है minus 3 और z क्या है 1 by 2 ये कह रहा relation से बिलोंग है that means minus 3 and 1 by 2 इस condition को satisfy करना चाहिए minus 3 less than sorry minus 3 ये क्या है a और b क्या है 1 by 2 1 by 2 का whole square तो ये क्या मिल जाएगा आपको minus 3 less than equal to 1 by 4 आपको पता है positive number क्या है greater होता है negative number से that means ये इस condition को भी satisfy कर गया that means जो number लेकर चले है x y और y z क्या लेकर चले है y z वो क्या कर रहे है इन दोनों condition को क्या कर रहे है satisfy कर रहे है अब हम check करेंगे जो x z है x z x आपका क्या है 1 by 3 और z आपका क्या है 1 by 2 क्या मिल जाएगा तो x के place पर रखेंगे x क्या a क्या है आपका 1 by 3 1 by 3 less than equal to b क्या है आपका 1 by 2 1 by 2 का whole square तो यह आपको क्या मिल जाएगा 1 by 3 less than equal to 1 by 4 आपको पता है 1 by 3 क्या है बड़ा है किससे 1 by 4 से बट यह क्या हो गया false हो गया यह कह रहा है 1 by 3 छोटा है किससे 1 by 4 से बट यह true नहीं है that means हमारा जो यह हमने लिया था example यह क्या कर गया इस condition को satisfy नहीं किया इसको satisfy नहीं किया that means यह इस relation से belong नहीं किया that means यह क्या नहीं होगा प्रांजिटिव नहीं होगा तो आपने question number 2 में पढ़ा ना ही यह reflexive है ना ही symmetric है ना ही यह transitive है ना ओन question check whether the relation are defined on the set यह set given है आपको क्या यह relation given है ठीक है आपको यह बताना है क्या यह reflexive होगा symmetric होगा त्प्रांजिटिव होगा सबसे पहले हम क्या बनाते हैं relation बना लेते हैं ठीक है सबसे पहले आपको क्या given है b equals to a plus 1 ठीक है a और b कहां से belong कर रहे हैं आपके इस set से 1,2,3,4,5,6 अब आपको पता है जो यह आपको क्या given है set a given है क्या given है set a that means जो a और b ordered pair है वो किस से belong कर रहे हैं आपको पता है relation जो है क्या होता है subset होता है किसका cartagen product का that means जो यह ordered pair आया है वो कहां से है cartagen product से तो सबसे पहले मैं एक number choose करती हूँ a a को जब one choose करोगे क्योंकि set से choose करोगे a one choose कि आपने तो आपको b क्या मिला 2 तो जब a one था तो b two मिला आपको ऐसे ही जब a को two रखोगे तो b क्या मिलेगा three a को three रखोगे तो b क्या मिलेगा four तो ऐसे ही आपका क्या बन जाएगा यह relationship है सबसे पहले reflexive के लिए आपके पास set में element देखोगे क्या क्या है one two three four five six तो आपके पास क्या होना चाहिए reflexive के लिए one one two two three three four four five five और six six क्या यह सभी relation में है नहीं है नहीं है तो क्या नहीं होगा यह आपका reflexive relation नहीं होगा अब हम बात करते हैं symmetric की तो let किया मैंने एक ordered pair one two क्या यह belong कर रहा इस relation से yes अब हमें इसका opposite दिखाना होता है symmetric के लिए तो हम क्या लेकर चले two one क्या two one इस relation के अंदर है नहीं है that means यह क्या नहीं होगा आपका relation से belong नहीं करेगा तो यह आपका symmetric relation नहीं होगा अब हम बात करते हैं transitive की हम इसमें दो ordered pair उठा कर चलते हैं एक तो उठा कर चलेंगे मैंने लिया है one two अब start कहां से होगा end कहां से हो रहा है two से तो two से start होगा next ordered pair है कोई two से यह रहा तो हमने उठाया two three ordered pair यह दोनों किस से belong करें relation से तो आपको क्या check करना है क्या one three belong कर रहा है इस relation से one three क्या belong कर रहा है इस relation से नहीं belong कर रहा नहीं belong कर रहा है क्यों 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 ordered pair is set के इस relation के अंदर नहीं है, तो यह belong नहीं कर रहा, तो यह transitive की condition को क्या नहीं कर रहा, satisfy नहीं कर रहा, that means ना यह reflexive था, ना यह symmetric था, ना यह transitive